बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। प्रीवियस लेक्चर में हम पढ़ रहे थे सोर्सेज ऑफ organic compounds, कि organic compounds के सोर्सेज क्या हैं। उसमें हमने डिफरेंट सोर्सेज पढ़े, कोल पढ़ा, नेचुरल गैस पढ़ा। आज जो हम डिस्कस करेंगे वो है जनाब आपके पास petroleum. आज का हमारा टॉपिक क्या होगा? Petroleum. हम देखेंगे कि petroleum किस तरह से सोर्स है organic compounds का, इसका यूज़ क्या है। और इस टॉपिक पर जाने से पहले, इसकी डिटेल्स में जाने से पहले, आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि कोई भी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। चलें बहरहाल अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। टॉपिक क्या है आज का? Petroleum. हम डिस्कस कर रहे हैं sources of organic compound, chapter number seven, second year. Petroleum क्या होता है? नॉर्मली आपने लफ्ज़ सुना होगा petroleum मसनूआत, जैसे हम न्यूज़ में कभी सुनते हैं कि वो कहते हैं जी petroleum मसनूआत की कीमतों में इजाफा, <laughs> अक्सर इजाफा ही होता है। तो बहरहाल petroleum मसनूआत, तो ये वही petroleum है। Petroleum एक्चुअली होता क्या है? ये होता है मिनरल ऑयल, नाम से हमें पता चल गया। देखिए हमने इससे पहले पढ़ा था कोल, कोल एक सॉलिड फॉर्म थी, फिर हमने नेचुरल गैस पढ़ा जो कि गैसियस फॉर्म थी, और अब ये कौन सी फॉर्म है? ये आपके पास सिंपली लिक्विड फॉर्म है। कौन सी फॉर्म है? लिक्विड फॉर्म है। तो petroleum लिक्विड फॉर्म में मौजूद होता है। हम कहते हैं कि petroleum होता क्या है? मिनरल ऑयल, उसको हम petroleum कहते हैं जब वो रिफाइंड फॉर्म के अंदर हो। रिफाइंड मतलब साफ सुथरी फॉर्म के अंदर हो। हम इसको डिटेल देखने से पहले, इससे पहले कि हम इस रिफाइंड फॉर्म को समझें, हम ज़रा चलते हैं कि आपकी जो petroleum है वो आपको ऑब्टेन किस तरीके से होता है। तो आपके जितने भी रिमेन्स ऑफ organic compounds हैं, अगर आपने पिछला लेक्चर लिया है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, तो आपने देखा होगा कि जो डेड रिमेन्स होते थे प्लांट्स के, एनिमल्स के, उनमें with the passage of time high pressure के ऊपर, हाई टेम्परेचर के ऊपर क्या होता था कि जब हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर होता जो है वो उसकी वजह से डिफरेंट केमिकल और बायोकेमिकल रिएक्शंस होते थे और आपके पास कोल बनता था, नेचुरल गैस बनता था, और इसी तरह आपके पास petroleum भी बनेगा। इसलिए तो हमने स्टार्ट में उनको बोला था कि ये फोसल फ्यूल्स हैं। तो जितने भी आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड के रिमेन्स थे उनके ऊपर slow chemical and biochemical reactions हुए, उनकी केमिकल एंड बायोकेमिकल डीकम्पोजिशन हुई। डीकम्पोजिशन का क्या मतलब होता है? ब्रेक डाउन हो जाना। हमने उस दिन भी डिस्कस किया था कि किसी भी फिनोमिना को समझने के लिए उसकी टर्म्स को समझ जाया कीजिए। डी जो होता है ना, डी एक नेगेटिव प्रीफिक्स होता है, यानी किसी भी चीज़ को मनफी के मायनों में ले जाता है। तो डीकम्पोजिशन का मतलब कि उसकी जो भी कंपोजिशन थी उसको ख़त्म कर देना, यानी उसकी ब्रेक डाउन कर देना। तो स्लो केमिकल और बायोकेमिकल रिएक्शंस हुए। हमने पहले भी डिस्कस किया था कि मिलियंस ऑफ ईयर्स लगते हैं इस काम के लिए। तो slow chemical and biochemical reactions हुए, डीकम्पोजिशन हुई, ब्रेकडाउन हुई और आपके पास क्या बन गया, लिक्विड बन गया जो कि ब्लैकिश कलर का था। यानी जब आपकी petroleum निकलती हैं किसी भी ज़ख़ीरे से, किसी भी रिसोर्स से, आपने सुना होगा ना न्यूज़ में अक्सर आपने सुना होगा कि फ़लाँ जगह से तेल निकल आया, जैसे हम कहते हैं कि जो सऊदी अरब में से तेल के जो में बहुत सारे तेल के ज़ख़ायर हैं। तो इस बात का यही मतलब होता है कि आपके जो petroleum मसनूआत हैं ये किसी भी रिसोर्स से निकला, यानी वहाँ पर कहीं सालों पहले जो organic compounds दबे होंगे उनके ऊपर chemical and biochemical reactions होते चले गए और वो जो फिर आपको मिलता है वो लिक्विड की फॉर्म में मिलता है और ब्लैकिश कलर का मिलता है और उसको हम क्या बोलते हैं, क्रूड ऑयल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, क्रूड ऑयल। और फिर उस क्रूड ऑयल की refining की जाती है, यानी उसको साफ सुथरा किया जाता है। अगर हम आसान अल्फाज में देखें तो रिफाइन करने का मतलब होता है साफ सुथरा कर लेना। तो आपका जो क्रूड ऑयल है जो कि ब्लैकिश कलर का होता है वो जो है उसको रिफाइन किया जाता है, साफ सुथरा किया जाता है। वो जो रिफाइंड फॉर्म होती है उसको हम बोलते हैं petroleum. इसलिए तो ऊपर हमने कहा था कि जो मिनरल ऑयल मिलेगा जो कि रिफाइंड फॉर्म में होगा उसको हम बोलेंगे petroleum. तो जब तक वो ब्लैकिश फॉर्म में होता है हम क्रूड ऑयल बोलते हैं, रिफाइंड फॉर्म में होता है हम उसको petroleum बोलते हैं। ये चीज़ आपके शॉर्ट क्वेश्चंस या एमसीक्यूज का हिस्सा हो सकती है कि क्रूड ऑयल क्या है या petroleum क्या है। तो बहरहाल ये आपकी जो है वो रिफाइंड यानी इसको साफ सुथरा कर लेना। अब पाकिस्तान में बहुत सारी ऑयल रिफाइनरीज हैं जो उसको साफ करने के काम आती हैं, और वो ऑयल रिफाइनरीज कौन कौन सी हैं, अटक ऑयल रिफाइनरी है जो कि मोरगा नियर रावलपिंडी यानी रावलपिंडी के इलाके में मौजूद है, और उसकी कैपेसिटी जो है वो 1.25 मिलियन टन्स मिलियन टन्स उसकी कैपेसिटी है कि वो इतने ऑयल को रिफाइन कर सकती है, उसमें से जो इम्प्योरिटीज़ हैं वो निकाल सकती है। दो जो ऑयल रिफाइनरीज हैं वो कराची में मौजूद हैं, उनकी oil refining capacity 2.13 million tons है। और एक जो ऑयल रिफाइनरी है उसको हम बोलते हैं पाक अरब ऑयल रिफाइनरी, वो महमूद कोट नियर मुल्तान जो है यानी मुल्तान के इलाके में वहाँ पर आसपास मौजूद है। तो ये पाकिस्तान में पाई जाने वाली कुछ ऑयल रिफाइनरीज हैं। अगर पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये भी आपके शॉर्ट क्वेश्चंस का या एमसीक्यूज का हिस्सा हो सकती है कि कितनी उनकी कैपेसिटी है या कहाँ कहाँ पर पाकिस्तान की ऑयल रिफाइनरीज मौजूद हैं। तो ये जो है वो कुछ ऑयल रिफाइनरीज थी जो पाकिस्तान में काम कर रही हैं। अब होता क्या है, होता ये है कि जो आपके पास petroleum आता है उसके अंदर बहुत सारे फ्रैक्शंस होते हैं। यानी petroleum जो है, कभी आपने नाम सुना होगा कि मिट्टी का तेल, फिर आपने डीजल, फिर आपने पेट्रोल, तो आपने शायद कभी फोकस किया हो जब कभी न्यूज़ में या इस तरह से चलता है petroleum मसनूआत पूरा करके वो बोलते हैं, तो उसके अंदर ये सारी चीज़ें शामिल होती हैं। उसमें आपका पेट्रोल भी आ जाता है, उसमें आपका जो है वो मिट्टी का तेल, ये सारी चीज़ें मौजूद हैं। तो बेसिकली होता क्या है, होता ये है कि आपका जो petroleum है उसकी fractional distillation की जाती है। क्या किया जाता है? fractional distillation की जाती है। fractional distillation क्या है? fractional distillation एक ऐसा फिनोमिना है जिसमें लिक्विड्स को सेपरेट आउट किया जाता है। जो fractional distillation क्या है, एक ऐसा फिनोमिना है जिसमें लिक्विड्स को सेपरेट आउट किया जाता है और किसकी बेस के ऊपर किया जाता है? On the basis of their boiling points, boiling points की बेस के ऊपर। बहरहाल fractional distillation के ऊपर एक बहुत डिटेल्ड लेक्चर मौजूद है, आप फर्स्ट ईयर के अंदर चैप्टर नंबर नाइन के अंदर पढ़ सकते हैं fractional distillation. तो fractional distillation की जाती है और ये देखिए आपके पास जो है वो ढेरों जो है वो मौजूद हैं, ढेरों compounds मिल जाते हैं। ये सारी चीज़ों के मिक्सचर को हम बोलते हैं कि ये petroleum है। अच्छा जी, आप इसमें से क्या क्या आपको मिला? नेचुरल गैस मिली, जिसमें आप देख रहे हैं कि कार्बन कंटेंट जो है वो कार्बन एक से लेकर चार तक, यानी कि इतनी को कंपोजिशन हो सकती है, उनका बॉइलिंग पॉइंट लेस देन ट्वेंटी होता है। फिर petroleum ईथर, अब उनकी जो कार्बन कंटेंट है वो देखिए बढ़ता जा रहा है। फिर आपके पास लिग्रोइन या नेफ्था है, इसके अंदर आप देख रहे हैं कि कार्बन कंटेंट बढ़ता जा रहा है और आगे उसके यूजेस हैं। अगर पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो एज सच आपको पूरे का पूरा टेबल याद करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें कुछ जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो हम डिस्कस कर लेते हैं। तो आप थोड़ा सा फोकस कीजिए कि जैसे जैसे आप मूव कर रहे हैं नेफ्था से gasoline, kerosene oil, gas oil, इन सब की तरफ जब आप मूव कर रहे हैं, kerosene oil, gas oil, इन सब की तरफ मूव कर रहे हैं, तो आपने देखा होगा कि आपका जो कार्बन कंटेंट है वो बढ़ता चला जा रहा है, कार्बन कंटेंट ज़्यादा होता जा रहा है। अब कार्बन कंटेंट ज़्यादा होने का मतलब है कि मॉलिक्यूल आपका बड़ा होता जा रहा है। तो उसके अकॉर्डिंग आपने देखा कि आपके जो बॉइलिंग पॉइंट्स हैं वो भी इंक्रीज करते चले जा रहे हैं और करते करते वो सॉलिड की फॉर्म में आ गया, यानी कि इनके अंदर बहुत strong forces of attraction develop हो चुकी हैं। अब आप यूजेस देख सकते हैं इनके, जैसे ये है fuel या पेट्रोकेमिकल के लिए यूज़ हो रहा है नेचुरल गैस, इसी तरह petroleum ईथर सॉल्वेंट के तौर पर यूज़ होता है। इंपॉर्टेंट क्या क्या चीज़ें आपके पास, ये gasoline बहुत इंपॉर्टेंट है, आने वाले लेक्चर में हम इनको डिस्कस करेंगे। ये बेसिकली आपका पेट्रोल है।
जो आप आम अपनी जो है वो गाड़ियों में यूज़ करते हैं पेट्रोल, उसको हम कहते हैं kerosene gasoline sorry kerosene oil, gas oil important है। ये क्या आपका डीजल, kerosene oil, डीजल है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपकी इंपॉर्टेंट हैं। पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो इनके यूजेस थोड़े बहुत आपसे पूछे जा सकते हैं। gasoline तो आप सारा देख लीजिए, यानी gasoline को, kerosene oil को और gas oil को आप अच्छे तरीके से जो है वो लर्न कर लीजिए। इसके अलावा आप यूजेस सिर्फ देख लें, जैसे मिसाल के तौर पर एम सी क्यूज़ में पूछ लेते हैं कि वैक्स प्रोडक्ट्स बन, कौन बनाता है, और वहाँ पे आपको ये चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे, या फिर paraffin का यूज़ बोलकर तो कोई भी चार ऑप्शंस दे दिए जाएंगे कि कौन कौन सी हैं। तो ये इसका यूज़, paraffin का यूज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि वैक्स प्रोडक्ट्स बनाता है। तो ये आप यूजेस देख सकते हैं अपने पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से। तो बहरहाल आपके पास ये हुआ कि जो fractional distillation की गई petroleum की, उसे आपके पास ये देखें बहुत सारी फ्रैक्शंस बन गई और इन फ्रैक्शंस को सेपरेट आउट किया जाता है और अलग अलग इस्तेमाल किया जाता है। जैसे आप देख सकते हैं कोई मोटर fuel है, इसको मोटर fuel, fuel के तौर पर यूज़ किया जा रहा है। इसको डीजल, हमने पढ़ा ना डीजल, या हीट करने के लिए, लुब्रिकेशन के लिए, अपनी मशीनरी को बचाने के लिए, वैक्स प्रोडक्ट्स बनाने के लिए। तो इस तरह से इनके डिफरेंट यूजेस हैं, वो यूजेस आप देख लीजिएगा। तो आपके जो petroleum है उससे आपको डिफरेंट फ्रैक्शंस मिलते हैं। इसमें से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो आपके पास क्या है, gasoline, क्योंकि उसकी बहुत ज़्यादा फ्रैक्शन हमें चाहिए और जाहिर है जहाँ से भी आपको petroleum मिलेगा उसके अंदर ये सारे फ्रैक्शंस मौजूद होंगे। अगर आपको सिर्फ चाहिए आपका जो है वो gasoline चाहिए तो आपको क्या करना पड़ेगा, यानी आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी चाहिए gasoline की, तो आपको उसकी क्रैकिंग करनी पड़ेगी। नेक्स्ट topic के अंदर इंशाल्लाह हम क्रैकिंग जो है वो देखेंगे, तो देखना मत भूलिए नेक्स्ट topic इंशाल्लाह कल कि क्रैकिंग क्या चीज़ है। आपको इस topic से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।